जब हम कभी न खत्म होने वाली चीज़ों के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में इस अनंत ब्रह्मांड की ख्याल आती है। हमारा ब्रह्मांड जब से अस्तित्व में आया तब से एक्सपेंड कर रही है। न जाने कितने तारे, सितारे, ग्रहों अथवा गैलेक्सी इस ब्रह्मांड में हैं। हमारे इस अनंत ब्रह्मांड में न जाने कितने ही रहस्य छिपे हैं। आज के आधुनिक युग में भी वैज्ञानिक आज तक इन रहस्यों के बारे में पता नहीं लगा पाए हैं। कभी-कभी ऐसा लगता है कि ब्रह्मांड एक भ्रम में है, इसका वास्तविकता से कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन अंतरिक्ष हमेशा से लोगों के लिए जिज्ञासाओं का केंद्र रहा है। जब हम कभी अंतरिक्ष के तरफ देखते हैं तो हम सभी के मन में अनेक जिज्ञासाएं उत्पन्न होती है कि कहीं सुदूर अंतरिक्ष में कोई और पृथ्वी तो नहीं है, क्यों तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होती है, क्या उस सुदूर अंतरिक्ष में हमारे मिल्की वे गैलेक्सी की तरह कोई दूसरा गैलेक्सी तो नहीं है। इस अनंत और असीमित ब्रह्मांड में लाखों रहस्य छिपे हैं। विज्ञान का दायरा जैसे जैसे बढ़ा वैसे वैसे ब्रह्मांड के रहस्य से भी बढ़ता उठता गया। लेकिन अब एक ऐसी खबर आई है जिसके बारे में जानकर दुनिया भर के वैज्ञानिक हैरान हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार ब्रह्मांड का अस्तित्व में आना big bang theory को माना जाता है। इस थ्योरी के अनुसार हमारा ब्रह्मांड एक छोटी सी बिंदु में समाहित था। यह बिंदु अपने क्षमता से अधिक कंप्रेस होने के कारण तेरह सौ अस्सी करोड़ वर्ष पहले ब्लास्ट हुआ। तब से हमारा ब्रह्मांड कंटिन्यूअसली एक्सपेंड करता आ रहा है। लेकिन एक नई रिसर्च में यह खुलासा हुआ है कि धीरे धीरे ब्रह्मांड सिकुड़ सकता है। करीब तेरह सौ अस्सी करोड़ सालों से ब्रह्मांड फैलता रहा है, लेकिन अब उसमें ठहराव आ रहा है। Proceeding of the National Academy of Sciences journal में इस शोध को प्रकाशित किया गया। तीन वैज्ञानिकों ने इस रिसर्च में dark energy की प्रकृति की मॉडलिंग करने की कोशिश की है। वैज्ञानिक के द्वारा यह मॉडलिंग ब्रह्मांड के फैलाव के बीते ऑब्जर्वेशन के आधार पर है। बताया जाता है कि रहस्यमय शक्ति dark energy के कारण तेजी से हमारा ब्रह्मांड फैल रहा है। मॉडल में dark energy एक इकाई है जिसको क्वांटेसेंस कहते हैं और यह समय के साथ खत्म हो सकता है। इन शोधकर्ताओं को रिसर्च में यह पता चला है कि dark energy का रेपेलेंट फोर्स शायद कमजोर होता जा रहा है। शोधकर्ताओं ने दावा किया है कि आने वाले छह पॉइंट पाँच करोड़ साल में ब्रह्मांड की गति समाप्त हो सकती है। इसके बाद दस करोड़ साल में हो सकता है कि ब्रह्मांड पूरी तरह से फैलना बंद कर दे।
फिर हो सकता है धीरे धीरे सिकुड़ने लगे और करोड़ों साल बाद समाप्त हो जाएगा। वैज्ञानिकों का कहना है कि फिर कहीं समय और अंतरिक्ष का जन्म हो। प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में Princeton Centre of Theoretical Science के निदेशक और इस शोध के को ऑथर पॉल स्टीनहार्ट ने बताया कि बहुत तेजी से यह हो सकता है। उनका कहना है कि छह पॉइंट पाँच करोड़ साल पहले धरती से चिक्सुलुब एस्टेरॉयड की टक्कर हुई थी, जिसने डायनासोर को खत्म कर दिया था। ब्रह्मांडीय पैमाने पर छह पॉइंट पाँच करोड़ साल का समय बहुत छोटा है। वैज्ञानिकों को उन्नीस सौ नब्बे के दशक में यह पता चल गया था कि हमारा ब्रह्मांड तेजी से बढ़ रहा है। आकाशगंगाओं के बीच की दूरी भी तेजी से बढ़ती जा रही है। वैज्ञानिकों ने तेजी से बढ़ने वाली इस रहस्यमयी स्रोत का नाम dark energy रखा, जो एक अदृश्य इकाई है, यानी dark energy को हम नहीं देख सकते हैं। dark energy गुरुत्वाकर्षण के उलट काम करती है और ब्रह्मांड के सबसे विशाल वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने की जगह उनको दूर धकेलती है। dark energy ब्रह्मांड की कुल द्रव्यमान ऊर्जा के करीब सत्तर प्रतिशत हिस्से का निर्माण करती है। हालांकि इसके गुण अभी भी रहस्यमयी हैं। अब आने वाले समय में ही पता चल पाएगा कि ब्रह्मांड का अंतहीन विकास होगा या हमारा ये ब्रह्मांड तेजी से समाप्त हो जाएगा। I hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो। इसी तरह स्पेस और universe के नॉलेज जैसे वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। Thanks for watching this video.